किसान बंदों, नमस्कार मैं राजुराम राठोर तैसिल बिल्लाडा जिल्ला जुत्पुर राजस्तान से आज आपको ऐसा वीडियो हम बता रहे हैं इस वीडियो में आप जो हरे कच एक धम कतार में, लंबी कतार में जो 3 से 5 साल के पोधे देख रहे हैं यह है अनार की फसल आज से पहले हम कहीं बगीचों में गुमे हैं कहीं बगीचों में गए हैं तो वहां बगीचे के मालिक और वहां के करसकों से जब बात हुई तो कहते हैं कि 50% रसायन का उप्योग करते हैं और 50% जेविक विदियों को अपना कर उत्पादन ले रहे हैं पर अचमबे की बात इस बगीचे में यह है कि सुरुवाद से लेकर अब तक फसल अनार की 5 साल की हो गई है इसमें किसी भी तरह का बायो उत्पाद बजार से खरीद कर उप्योग नहीं किया गया है यह बगीचा ऐसा क्यों है इस बगीचे में ऐसा क्या उप्योग करते हैं इस बगीचे की देखरे कौन करता है और इस बगीचे के माले कौन है तो आईये जानते हैं आपको उनसे रुबूरो करवाता हूँ नमस्कार जी किसान बाईयों नमस्कार मैं गायड राम सुतार गाव बांदेवाद तैसल बिणियना जिला जैसल मेर मैं किसान भायों से निवेदेन करता हूं कि अभी मैं मेरे भगिछे में खड़ा हूं और राजुराम जी वीडियो बना रहे हैं धनेवाद राजुराम जी को बहुत बहुत जो कि हमारे यहां पदा रहे हैं लेकिन आप से निवेदेन करता हूं जो भी किसान भाई अनार की ख तन ने Guys कि पतो का कलर है और गई साल मैंने अजय किकम्पोजर दिया, जरे हैं फसल ली उसमें में के दस टन की घटन थोंट्री हो गई, आप विकम्पोजक्स का की साथ और क्या कर सकता है, नविभ चिटनास के लिए आपको ज़्यादा से जरूत पड़ा है तो अमोरे है या पच्चिमी राजसान में आख, आख बहुत है के पतों का गोल पलाए, बहुत ही अच्छा कीटनास के, इसे ज़्यादा क्या हो सकता तो आप देख रहे हो मेरे, जाव देख रहे हो, इसमें कुछ भ अपने घर में अपने फोन में किया तो आपने देखा कि जहां तक मैंने आपको hospitality camera दिखाया है वहां तक किसी भी पोधे में किसी भी करकार का रोग प्रकौप नहीं है नहीं पतियों में तेलिया दिख रहा है नहीं किसी कीट का प्रकौप इस अवस्ता में भी आप गायड राम जी में जानना चाहता हूँ आपकी उम्र क्या है मेरे सर 50 साल है 55 साल की उमर में आप स्वेम बगीचे की देखरे करते हैं और साथ में एक यवा मित्र है जो स्वेम बगीचे के उपर पोधों की देखरे करता है हर सबते में आप कहते हैं न्यूट्रेंट वगर देते हैं तो आप थोड़ा बताईए कि इसका शेडूल किया है शेडूल इसका कुछ नहीं हर आपते में इसपरे दे रहा हूं 50% दीकंपोजर और 10% दे रहा हूं माइक्रोनूटेट और प्लस 2% दे रहा हूं देई अनार के अंदर सबसे बड़ी समस्या आती है जैसे की आपने बताया कि बजार के महंगे रसायन का उपव्यो करने से किसानों का खर्चा बढ़ जाता है जो तीन साल पहले आपका जो कहरचा लगना था वो से कुछ चीज लाऊंगा नहीं उसके बाद डीकंपोजर यूज किया मेरे को बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही आनन्द आया बहुत ही प्रॉपट हुई यहांनि कि माल में दस टन की बड़ोतरी हुई इससे जाधे तो क्या हो सकता है अनार के फटने की आप बताएं क्या आपके अनार में फटने की सिकाइट आई वैस्ट डीकंपोजर के उपयोग से भी मैंने एक साल पेस्टिसाइज दिया होस्ता है मेरा 30 परसेंट अनार फट गया था और यह देसी किया उसमें मेरे को यह 30 वीगों के अंदर रहनी तीन वहा इतना फरक है बोलिए तीन हजार पोदो में वैस्ट डीकंपोजर का पिछले तीन साल के उपयोग के बाद जब आपकी फ्रूटिंग की छटाई हुई पकने के बाद और आप कह रहे हैं कि उनको डूंड के भी अगर लाया जाए पोदों में से तो आप कह रहे हैं कि 10 किलो पर भी फटे हुए फल नहीं मिले यह आप किसान साती प्रतिक्स देख रहे हैं ये गाहय राम जी स्वयम अपने मुझख से अपनी आप भी ती सुना रहे हैं बगीच आप स्वयम देख रहे हैं जो भी किसान साती अनार का बगीचा लगाए हैं आसपास में वो आप आके यहां निरिक्षन करें और इनसे गाइड लाइन ले क्योंकि हम भी यही चाहते हैं आप भी यही चाहते हैं कि बजार का जो महंगा रसायने वो प्योग कम हो और अधिक मुनापा हो गायर राम जी लोग आपका बगीचा देखे आपसे संपर करें कॉंटेक्ट नमबर चाहते हैं मेरा कॉंटेक्ट नमबर है तो कितना तीन साल में आपका रसायन का खर्चा बच गया यह बताई तीन साल में अगर आप गिंती पहले के हिसाब से करें तो सीधा सीधा 15 लाग का बच गया तीन साल में 15 लाग रुपे रसायन का बच गया पहला प्रॉपिट यह हो गया दूसरा खेत स्वस्त है बगीचा स्वस्त है और गोर करने वाली बात देखिए किसान साथियों बगीच ये को किदर भी मैं दिखाऊं पोदे के अलावा कोई आपको खरपतवार नहीं दिख रहा है अब इसका क्या राज है ये भी थोड़ा जानते हैं कि गायड रामजी इसम किसान साथियों आप महेंगे से महेंगा रसाइन महेंगे से महेंगा खरपतवार ना सक या जो भी आवशक न्यूट्रेंट आपको लगने वाले हैं जिस तरह गायड रामजी के सयोग से इस युवा मित्र ने यहां कुछ बैरलों के माद्यम से बनाया है मैं आपको इनके यूनिट पे दिखाता हूँ क्या क्या बनाया है इसके अंदर भी अनार की फसल के लिए न्यूट्रेंट है इस सो लेटर डेट सो लेटर की टंकी के लिए जो बना है इसमें भी न्यूट्रेंट है एक ग्यारा सो लेटर की टंकी है इसके अंदर भी गाय माइक्रो नियूट्रेन बनाया है 1000 लिटर यह बहुत बढ़िया माइक्रो नियूट्रेन अनार के लिए बनाया है यहाँ कुछ यह उत्पाद है यहाँ से drip irrigation बेने का सिस्टम है और यह जो नली आप देख रहे हैं यहाँ से इस टंकी में से माइक्रो नियूटरिन ड्रिप के साथ देते हैं और गायड राम जी कह रहे हैं कि आक से जो उत्पाद बनाया मैं आपको फिर से गायड राम जी से निवेदन करूंगा कि अक्सर किसान साथी रसायन के उपयोग से बहुत दुखी हैं तो आप एक बार सही से उन किसानों का मार 20 किलो हरे पत्ते टहनीयों के साथ है हरी तःनी के साथ अग के पते और छे किलो गो बर वीश लिटर गो मुंतर इनको ड्रम में डालके एकदम एयर टाइट डखन डेकर चार दिन दूप में रखे फिर दूप में रखने के बाद इसको एक एक एकड में देनाए एक एकड में जड़ा में पिला ना है तो यह मैने में एक बार यह पी गया तो कोई भी तरीका का रोक पोदों को नहीं लगी गया है जो लट आती है सुन्डी बोलते हैं वो लट भी नहीं आई गी और आपने केमरे के माध्यम से पोदे का उपर ही हिस्सा देखा बगी जे का पूरा भाग मैंने आपको दिखाया कोई पोदय में पीला पन नहीं कोई पोदय में निमेटर्ड नहीं और कोई पोदय ऐसा नहीं जिसके उपर अब भी फ्रूटिंग नहीं है सब के उपर कम से कम सो से उपर यानि कि 150 से उपर फल लगे हुए हैं कुछ प्रूटिंग भी आ रही है कुछ ऐसी अवस्ता है खेत में लगे अनार के पोदों की तो आप सभी किसान सातियों से मेरा भी यही निवेदन है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रसाइन का उप्योग कम करें अगर आप रसाइन करते भी है तो उसके साथ भी अप वेस्टर डी कंपोजर को उप पादन अच्छा मिले बजार बाव आपको अच्छा मिले और अधिक जानकारी हम राजस्तान के होने वाली फसलों के बारे में देंगे मैं आपका साथी राजुरामराथोड आप हम से भी सिता संपर कर सकते हैं जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ और देखते रही हर एक नए वीडियो में नई जानकारी 946169194 पर